हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के रसायन विज्ञान अभ्यास 11 में आज हम लोग पढ़ेंगे फिनाल के भौतिक गुण क्या होते हैं और रासायनिक गुण क्या होते हैं, आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे फिनाल बनाने की विधि, तो फिनाल बनाने की पांच विधि जो है बताया गया था। यदि वह पांच विधि आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के ये पांच पांचों भाग का वीडियो आप जो है देख सकते हैं। तो आज जो हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसका रासायनिक गुण क्या है और इसका भौतिक गुण क्या है। तो अब यहाँ हेडिंग नोट कर लीजिए, भौतिक गुण। तो फिनाल का भौतिक गुण क्या है, भौतिक गुण, भौतिक गुण के आगे अब लिख लेंगे। अब भौतिक गुण जो है निम्न है, क्रमशः आपको एक दो करके बताया जाएगा और इसे अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट जरूर करते चलिएगा। तो पहला है, पहला फिनाल एक रंगहीन क्रिस्टली ठोस है। क्या है? फिनाल, फिनाल एक रंगहीन, रंगहीन, रंगहीन क्रिस्टली, क्रिस्टली, क्रिस्टलीय ठोस है। याद रखिएगा, फिनाल जो होता है वह किस रूप में होता है, ठोस के रूप में होता है। फिनाल एक रंगहीन क्रिस्टली क्या है, ठोस है। तो पहला समझ में आ गया होगा। तो अब दूसरा जो इसका है, इसका क्वथनांक कितना, गलनांक कितना होता है, तो 45 डिग्री सेल्सियस होता है। तो हम यहाँ दूसरा लिखेंगे, इसका गलनांक लिखेंगे दूसरा, इसका गलनांक, गलनांक कितना होता है, 45 डिग्री सेल्सियस होता है। गलनांक 45 डिग्री सेल्सियस होता है, सेल्सियस होता है। इसका गलनांक कितना होता है, 45 डिग्री सेल्सियस होता है। तीसरा होता है इसका गल क्वथनांक कितना होता है, तो लिखेंगे इसका क्वथनांक, इसका क्वथनांक, क्वथनांक, क्वथनांक एक सौ बयासी, एक सौ बयासी डिग्री सेल्सियस होता है।
इसका गलनांक कितना होता है तो 45 डिग्री होता है और क्वथनांक कितना होता है तो एक सौ बयासी डिग्री सेल्सियस होता है। तीसरा लिख, यहाँ तीसरा रहेगा और यहाँ पे जो लिखेंगे चौथा, तो चौथा क्या है, यह जल में अल्प विलय होता है। क्या होता है, यह जल में, यह जल में क्या होता है, अल्प विलय होता है। तो जल में क्या है, यह लिखेंगे ये जल में अल्प विलय होता है। अल्प माने थोड़ा, अल्प विलय, विलय माने होता है घुलना, माने जल के अंदर यह जो है बहुत कम घुलता है, जल में अल्प विलय होता है, होता है। परंतु, परंतु कार्बनिक विलायकों में, परंतु कार्बनिक विलायकों में, परंतु कार्बनिक विलायकों में, परंतु कार्बनिक विलायकों में क्या है, कार्बनिक विलायकों में जो है विलय होता है। क्या है, कार्बनिक विलायकों में विलय होता है, विलय होता है। तो चार जो है क्या पढ़ चुके हैं, भौतिक गुण। और इस भौतिक गुण को जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिए, इसे जरूर नोट करते चलिए। तो अब अगला जो हम लोग पढ़ेंगे इसका पांचवा भौतिक गुण क्या है, तो पांचवा भौतिक गुण भी समझ लेंगे। पांचवा भौतिक गुण है वायु तथा प्रकाश में रखने पर, ध्यान देंगे वायु तथा प्रकाश में जब इसको रखा जाता है तो वह गुलाबी या लाल रंग का हो जाता है। लिखेंगे यहाँ पर वायु, वायु तथा, वायु तथा प्रकाश में, वायु तथा प्रकाश में रखने पर, प्रकाश में रखने पर, रखने पर क्या हो जाता है, यह रखने पर यह गुलाबी, क्या लिखेंगे, यह गुलाबी या लाल रंग का हो जाता है, या लाल रंग का हो जाता है, लाल रंग का हो जाता है, हो जाता है। तो समझ में आ गया होगा क्या है, यह वायु तथा प्रकाश में रखने पर यह गुलाबी या लाल रंग का हो जाता है। कौन हो जाता है, तो फिनाल हो जाता है। फिनाल जो होता है जब इसको वायु में या प्रकाश में रखा जाता है तो और गुलाबी रंग का या जो है लाल रंग का वह हो जाता है। अब हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक गुण। तो भौतिक गुण जो है पांच बताया गया, तो पांचों को जो है अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक गुण। अब रासायनिक गुण क्या है, मतलब फिनॉल का जो है रासायनिक गुण क्या है। तो अब पहला जो लिखेंगे, पहला रासायनिक गुण है पहला कि जिंक चूर्ण से क्रिया। अब ये जिंक से जो है चूर्ण जो है जिंक चूर्ण होता है और वो इससे क्रिया करेगा। कौन करेगा, फिनॉल। तो लिखेंगे जिंक जो है चूर्ण से क्रिया, तो जब जिंक चूर्ण से जब क्रिया करता है फिनॉल तो क्या बनता है? तो अभी आगे लिखेंगे कि जब जिंक चूर्ण से फिनॉल जब क्रिया करता है तो बेंजीन बनता है। क्या बनता है? बेंजीन बनता है। तो यहाँ लिखेंगे जब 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 क्या है? फिनॉल, जब फिनॉल किससे क्रिया करता है? जिंक चूर्ण का, जिंक चूर्ण से क्रिया करता है। या लिखेंगे जब फिनॉल, क्या लिखेंगे? जब फिनॉल जिंक चूर्ण से क्रिया करता है, क्रिया करता है, करता है तो क्या बनता है? बेंजीन, बेंजीन तथा जिंक ऑक्साइड। क्या बनता है? जिंक ऑक्साइड बनता है, जिंक ऑक्साइड बनता है, ऑक्साइड बनता है। तो समझ लेंगे अब। तो जो फिनॉल है वह किससे क्रिया करेगा? जिंक से क्रिया करेगा। तो फिनॉल का सूत्र क्या होता है? C six H five O H होता है, फिनॉल है। और जो है जिंक से क्रिया करेगा मतलब जेड एन से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? तो यहाँ जब क्रिया कर लेगा तो यहाँ बनेगा सी सिक्स बनेगा और एच सिक्स बन जाएगा। इसका नाम क्या है? बेंजीन है। और यहाँ क्या बनेगा? जेड एन ओ हो जाएगा, मतलब जिंक जो है ऑक्साइड बन जाएगा। तो समझ में आ गया होगा जब बेंजीन जो है जिंक के साथ जब क्रिया करता है, क्या फिनोल, ध्यान देंगे, फिनोल जो है जिंक के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बनता है? बेंजीन बनता है और जिंक जो है ऑक्साइड प्राप्त होता है। तो रिएक्शन समझ में आ गया होगा। इसका क्या नाम है? इसका नाम फिनोल है, या जिंक का चूर्ण है, या बेंजीन है और ये जिंक ऑक्साइड है। अब दूसरा क्रिया लिखेंगे, बेंजीन क्लोराइड से जो है मेथिल क्लोराइड से क्रिया। दूसरा क्या है? मेथिल क्लोराइड से क्रिया। अब मेथिल क्लोराइड से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? तो यहाँ लिखेंगे दूसरा और यहाँ लिखेंगे मेथिल, मेथिल क्लोराइड से, मेथिल क्लोराइड से क्रिया, मेथिल क्लोराइड से क्रिया। अब मेथिल क्लोराइड से जो है क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? तो लिखेंगे मेथिल क्लोराइड से क्रिया जब कर लेगा तो लिखेंगे जब, लिखेंगे जब फिनॉल, जब फिनॉल किससे क्रिया करेगा? जब फिनॉल मेथिल, क्या कहेंगे? मेथिल जो है क्लोराइड से क्रिया करता है, क्लोराइड से क्रिया करता है, क्लोराइड से क्रिया करता है तो क्या बनता है? तो क्रिया जब करता है, करता है तो क्या बनेगा? तो मेथिल, ध्यान देंगे मेथिल जो है ये और फेल, मेथिल फेल, फेथि, मेथिल जो है फेनिल ईथर बनता है। क्या बनता है? मेथिल फेनिल ईथर बनता है। तो लिखेंगे क्रिया करता है तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? Methyl methyl phenyl methyl phenyl phenyl ether ether बनता है। कितना आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है और जो है आपको क्या होगा, समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे जब फिनॉल से जो है क्रिया कौन किया है, तो लिखेंगे फिनॉल से जो है मेथिल और क्लोराइड जब क्रिया किया है तो क्या बनना है। तो यहाँ पे इसका रिएक्शन लिख लेंगे। तो यहाँ पर जो है C six H five O H, ये क्या है, फिनॉल है। और फिनॉल में जो क्रिया किससे करेगा, मेथिल क्लोराइड से। तो मेथिल क्लोराइड का सूत्र क्या है, C H three C L है। जब ये क्रिया कर लेंगे तो यहाँ पे क्या बनेगा, तो यहाँ पे बनेगा सी सिक्स एच फाइव हो जाएगा, ओ सी एच थ्री बन जाएगा। और यहाँ पे क्या बनेगा, प्लस जो है एच सी ई एल बनेगा। क्या बनेगा, एच सी ई एल बन जाएगा। तो समझ में आ रहा होगा कि इसका नाम क्या है, इसका नाम जो है फिनॉल है और यह क्या नाम है, मेथिल क्लोराइड है। और ये क्या बना है, तो मेथिल फेनिल ईथर बना है और उसके साथ जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी प्राप्त हुआ है। तो समझ में आ रहा होगा कि यह फिनॉल जो है किससे क्रिया किया, तो फिनॉल जो है किससे क्रिया किया, मेथिल क्लोराइड से क्रिया किया। तो क्या बना, तो मेथिल फेनिल ईथर बना और उसके साथ जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी बना। तो अब तीसरा यहाँ पे लिखेंगे, तीसरा जो है अमोनिया से क्रिया। अब अमोनिया से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा, तो लिखेंगे यहाँ पर अमोनिया से क्रिया। तो अब यहाँ अमोनिया से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा, तो लिखेंगे फिनॉल जो है अमोनिया से जब क्रिया करता है तो एनिलीन बनता है। क्या बनता है, एनिल, एनिलीन बनता है। लिखेंगे यहाँ पर फिनॉल, फिनॉल अमोनिया से क्रिया करता है, फिनॉल अमोनिया से, अमोनिया से जब क्रिया करता है, जब क्रिया करता है, क्रिया करता है तो, क्रिया करता है तो क्या बनता है, एनिलीन, एनिलीन, एनिलीन बनता है, बनता है। तो समझ में आ गया होगा, जब फिनॉल जो है अमोनिया से जब क्रिया करता है तो एनिलीन बनता है। तो यहाँ फिनॉल का सूत्र क्या है, C six H five O H, ये फिनॉल है।
और यह अमोनिया से क्रिया किया। अमोनिया सूत्र क्या है? एन एच थ्री है। जब इसको गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? एनिलीन। तो C six H five N H two, यह किसका सूत्र है? एनिलीन का है। और उसके साथ जो है क्या प्राप्त होता है? जल प्राप्त होता है। तो समझ में आ गया होगा कि जब फिनॉल जो है किससे क्रिया किया? अमोनिया से क्रिया किया तो एनिलीन बना और उसके साथ जो है क्या प्राप्त हुआ? जल भी प्राप्त हुआ। तो इस रिएक्शन को क्या कीजिए, आप सभी विद्यार्थी जरूर अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अगला जो है चौथा जो हम लोग पढ़ेंगे पी सी एल फाइव, मतलब फास्फोरस पेंटाक्लोराइड इसको कहा जाता है। तो फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से जो है क्रिया करेगा, तो जो है यह पेंटा, जो फास्फोरस पेंटाक्लोराइड से जब क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? तो लिखेंगे जब फिनोल जो है फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ जब क्रिया करता है तो क्लोरोबेंजीन बनता है। क्या बनता है? क्लोरोबेंजीन बनता है। तो यहाँ लिखेंगे जब, जब फिनॉल, जब क्या है फिनॉल किससे क्रिया करेगा? पी सी एल फाइव से क्रिया करता है। क्या करता है? क्रिया करता है तो क्या बनता है? क्रिया करता है तो क्या बनता है? तो क्रिया करता है तो क्लोरोबेंजीन बनता है। क्या लिखेंगे? क्लोरोबेंजीन बनता है, क्लोरोबेंजीन बनता है। तो अब यहाँ पे इसका भी रिएक्शन समझ लेते हैं। तो फिनॉल से जो कौन क्रिया करेगा? तो फास्फोरस जो है पेंटाक्लोराइड क्रिया करेगा। तो यहाँ लिखेंगे फिनॉल का सूत्र क्या है? C six H five O H, यह फिनॉल है और यह फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ क्या हुआ है? क्रिया हुआ है। जब क्रिया हुआ है तो क्या बना यहाँ पे? Chlorobenzene C six H five और क्या है यहाँ पर सी एल है प्लस जो है P O C L three और क्या बना है? प्लस एच सी एल बना है। तो समझ में आ गया होगा कि जब बेंजीन से कौन क्रिया किया है, बे-, बेंजीन कह रहा है, क्या नाम है, फिनॉल, फिनॉल होगा, मिस्टेक हो गया, ये फिनॉल है। जब फिनॉल से जब क्रिया, क्रिया कौन किया? फास्फोरस पेंटाक्लोराइड जब क्रिया किया तो क्या बना है? क्लोरोबेंजीन बना है और उसके साथ हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी प्राप्त हुआ है। तो आज की इस वीडियो में जो है भौतिक गुण और चार जो है रासायनिक गुण को बताया गया। तो आज का ये वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए लाइव क्लास चलाया जा रहा है। तो कल जो है भौ रासायनिक गुण जो है पाँच से लेकर के पंद्रह तक का जो है रासायनिक गुण कल के वीडियो में बताया जाएगा। तो कल का वीडियो आप सभी विद्यार्थी देखना न भूलिएगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।